नमस्कार फ्रेंड्स एसएमटी चैनल पर आपका दिल से स्वागत करता हूँ। फ्रेंड्स, आज का जो विषय है वो है कैसे आप demat and trading account open कर सकते हैं और कौन सा कौन सा आपको चीज़ है उसमें आपको नज़र रखना चाहिए, आपको चेक करना ज़रूरी होता है अगर आप first time demat and trading account open करना चाहते हैं तो। देखिए, मार्केट में बहुत सारा ब्रोकर्स है, आपको यूट्यूब या फिर जहाँ पर भी आप जाओगे आपको बहुत सारा ऐसा सजेशन रहता है कि भाई आप यहाँ से अकाउंट खोल लो, भाई आप वहाँ से अकाउंट खोल लो। आपको कोई भी बोल देता है तो आपको कोई समझ में नहीं आता है, कोई नॉलेज नहीं रहता है कि कहाँ पे ओपन ओपन करना चाहिए अकाउंट, और ओपन करने से पहले demat and trading account open करने से पहले कौन सा कौन सा थिंग को आपको चेक करना है, कौन सा कौन सा ऐसा इम्पोर्टेंट पार्ट है आपको चेक कर लेना चाहिए। तो देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल आपका जो Demat Account है या फिर Trading Account होगा वो एक ऐसा रिनाउंड एंड भरोसेमंद ब्रोकर के साथ ही होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि कोई भी नया एक स्टार्टअप कंपनी के साथ आप ओपन कर लिया अपना Demat Account और उसका टेक्नोलॉजी सही नहीं है, उसका software नहीं है, उसका मोबाइल एप्लीकेशन नहीं है, फिर आपको बहुत दिक्कत हो गई। उन्होंने शायद बोल दिया कि आपको ज़ीरो ब्रोकर फ़ी है, कोई ब्रोकरेज चार्ज नहीं लगेगा, आपका रिवॉर्ड मिलेगा, ठीक है, पैसा मिलेगा, कैशबैक मिलेगा। उसके चक्कर में आके आपने अगर Demat Account खोल लिए फिर आपका टाइम बर्बाद होगा, आपका जो स्टॉक मार्केट में जो जितना स्मूथ वे से आप ट्रेड करना चाहते हो उस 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 स्पीड से आप नहीं कर पाओगे, क्योंकि उसका software इतना रोबस्ट नहीं होता है। तो फर्स्ट थिंग जो आपको चेक करना है वो है बेस्ट रिनाउंड stock broker. वो कैसे पता करना है? देखिए, मार्केट में आप देख सकते हो एक्टिव क्लाइंट लिस्ट यहाँ पे मैंने जो शो कर रहा हूँ आपको यहाँ पे दिखाई देगा कि कितना क्लाइंट किसके ब्रोकर के पास है। तो देखिए, शेयर खान एक टाइम में बहुत पॉपुलर हुआ करता था, बट आज शेयर खान ज़्यादा नहीं चलता है। पता है क्यों? क्योंकि शेयर खान जो टाइम के हिसाब से उन्होंने अपने आप को अपडेट नहीं किया। digital Demat का जो फैसिलिटीज़ है, digital trading का जो फैसिलिटीज़ है, वो शेयर खान या फिर जो पुराने वाले स्टॉक्स ब्रोकर है उसमें आपको नहीं मिलेगा। तो जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाएगा, zerodha, hdfcsecurities, upstox, angelbroking, I C I C I direct, यहाँ पे आपको ना सबसे ज़्यादा digital, सबसे ज़्यादा नया टेक्नोलॉजी के साथ आपको ट्रेडिंग करने का मौका मिलता है। Grow, ये काफ़ी अच्छा एक आपको प्लेटफॉर्म है। तो मैं चाहूँगा कि आप थोड़ा रिसर्च कर ले और अपना जो Demat Account, Trading Account है, सबसे बेस्ट, सबसे जो टेक्निकल digital अभी अपडेटेड है उसके साथ ही अपना अकाउंट ओपन कीजिए। नॉट कि बहुत reputated है और बहुत पुराना है। पुराना जो stock brokers है, they are they have not updated themselves.
जैसे जैसे टाइम बीता उन्होंने अपने आप को अपडेट नहीं किया। जैसे कोडक के बारे में हुआ, कोडक कंपनी एक टाइम पर उन्होंने उनका जो कैमरा हुआ करता था बहुत चलता था, बट जब से digital कैमरा आ गया वहाँ पे उन्होंने अपने आप को अपडेट नहीं किया, इसीलिए कोडक अभी मार्केट से उसका जो कैमरा है वो हट गया, आप देख ही नहीं पाओगे। अभी बड़ा बड़ा कैनन है, फूजी है, ये सब आता है मार्केट में, ठीक है। तो इसीलिए बोलता हूँ जिसके पास digital software, robust software है, अच्छा उसका इंटरफेयर इंटरफेयर है, उसके पास ही आप ओपन कीजिए, ठीक है। इंटरफेस यूआई जिसमें आपका मोबाइल एप्लीकेशन भी देगा, डेस्कटॉप पर भी होगा, ऐसे ब्रोकर के साथ आप ओपन कीजिए। और ब्रोकर के नॉट ओनली brokers, आप अगर demat account and trading account open करना चाहते हैं तो सबसे पहले कुछ चीज़ आपको ध्यान रखना पड़ेगा, जैसे आपका पैन कार्ड और आधार कार्ड रेडी रखना चाहिए, क्योंकि इसका लिंक अभी मैंडेटरी हो गया है Demat Account ओपन करने के लिए। तो first PAN card, Aadhaar card, उसके बाद आपका एड्रेस, आपका नेम सब एकदम बिल्कुल बराबर हंड्रेड परसेंट आपको मेंशन करना पड़ेगा, ठीक है, जब आप ओपन कर रहे हो। और सबसे इम्पोर्टेंट आपका जो नॉमिनी है, जैसे मान लीजिए आपका कुछ हो गया खुदा ना खास्ता, फिर आपका जो स्टॉक्स में जो इतना पैसा है, Demat Account में जितना भी इन्वेस्टमेंट है, तो आपका जो नॉमिनी है, जो जो भी है फैमिली मेम्बर्स, उसको पैसा मिल सके, इसीलिए आपको नॉमिनी डिटेल्स बहुत ही केयरफुली भरना पड़ेगा ठीक से। उसका नाम, उसका एड्रेस, अपना नाम, अपना address, PAN number, Aadhaar number, सब एकदम वन हंड्रेड परसेंट आपको देना है, प्रोवाइड करना है ब्रोकर को। एंड Demat Account ओपन करते वक्त आपको पूरा देख लेना है कि सिस्टम में आपका जो इन्फॉर्मेशन है, address, name, PAN number, Aadhaar number, आपका नॉमिनेशन, सारे के सारे सही से रिफ्लेक्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। अगर नहीं हो रहा है तो उसको तुरंत ठीक करवाइए, करेक्शन करवाइए, फिर आप ट्रेडिंग करना चालू कीजिए, ठीक है। तो ऐसा है आपका पूरा जो करियर है ट्रेडिंग में आपका स्मूथली जाएगा, ठीक है। तो ये सारे चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है my friend, address, PAN card, Aadhaar card, nominee name, खास करके नॉमिनी नेम आप ज़रूर मेंशन कीजिए, ठीक से मेंशन कीजिए, सो that आपका कुछ हो जाए तो स्टॉक्स मार्केट में जितना भी इन्वेस्टमेंट है उसको मिल जाए अपना फैमिली को। तो और जो स्टॉक्स का जो ब्रोकर है, बहुत ही पॉपुलर ब्रोकर के साथ जाइए जिसका बहुत ज़्यादा एक्टिव क्लाइंट्स है, जिसका ब्रोकरेज चार्ज बहुत अच्छा है, सस्ते में देता है, और उसका जो टेक्नोलॉजी है अपडेटेड है, digital है, और आपका मोबाइल पर, डेस्कटॉप पर, लैपटॉप पर भी आप चार्ज कर सकते हो, ओपन कर सकते हो, ट्रेड कर सकते हो। उसका कस्टमर केयर भी सही है, सही होना चाहिए। अगर मुझसे पूछोगे तो zerodha, Upstox, Upstox, angelbroking, ICICI direct, HDFcsecurities, Groww, ये सब बहुत अच्छा एक ब्रोकर फर्म है, full house broker firm HDFC securities है। हालांकि थोड़ा सा ब्रोकरेज महंगा है HDFC securities पर, बट यहाँ पे फुल हाउस आपका सर्विस मिल सकता है। गोल्ड खरीद सकते हो, म्यूचुअल फंड खरीद सकते हो, डेरिवेटिव्स खरीद सकते हो, कुछ भी खरीद सकते हो, ठीक है। और इसीलिए मैं बोलता हूँ हमेशा अगर आपको ज़्यादा ब्रोकरेज भी थोड़ा सा लगे तो अच्छा ब्रोकर के साथ भी आप Demat Account, Trading Account खोलना चाहिए, सस्ते वाले में से नहीं, ठीक है। जैसे देखिए आई I F L का सिक्योरिटीज़ का मैं इसमें नेगेटिव नहीं बताऊंगा, I I F L and Sharekhan, but यहाँ पे ना थोड़ा सा अपडेटेड होना चाहिए दो ब्रोकर के साथ। यहाँ पे थोड़ा बैकडेटेड software ये लोग यूज़ करते हैं और टाइम के हिसाब से ये लोग अपडेट नहीं किया अपने आप को, इसलिए zerodha में ज़्यादा लोग अभी ओपन करना चाहते हैं account, Upstox, angelbroking, I C I C I direct and HDFcsecurities। अभी Grow भी आ गया मार्केट में, तो अच्छा वाला ब्रोकर के साथ एक Trading Account खोलना, Demat Account खोलना हमेशा आपका एक एडवांटेज होता है। आपका स्मूथली अकाउंट ओपन होगा, Demat Account चालू हो जाएगा, ट्रेडिंग भी आप स्मूथली करोगे, ठीक है। और जैसे मैंने आपको बोला कि सारा डिटेल्स, अपना नॉमिनी डिटेल्स, अपना एड्रेस, नेम, ये सब एकदम परफेक्टली होना चाहिए Demat Account पर, Trading Account पर, सो that in future आपको कुछ प्रॉब्लम ना हो सके, ठीक है my friend. तो ऐसे मोर इन्फॉर्मेशन के लिए मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और एक नया टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए stay home and stay safe. Thanks for watching.